My dear friend, railway special practice set का यह प्रैक्टिस सेट नंबर 31 है। इसमें रेलवे के प्रीवियस ईयर पेपर को संकलित किया गया है। जैसा कि आप एग्जाम पैटर्न भी देख रहे हैं, एनटीपीसी में अधिकतर प्रश्न प्रीवियस ईयर पेपर से ही पूछे गए हैं, तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाला है। आज का पहला प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में साक्षरता दर है 70%, 72%, 76%, 74% और आपका सही आंसर भी है 74%। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 74% भारत का साक्षरता दर है, जिसमें से पुरुष और महिलाओं का साक्षरता दर काफ़ी अंतर है दोनों में। पुरुष का जो साक्षरता दर है वह 82.14% है, वहीं महिला का जो साक्षरता दर है वह 65.46% है। तो आपसे तीनों को प्रश्न पूछे जा सकते हैं, क्या साक्षरता दर है तो वह 74% है ओवरऑल। अगर पुरुष की बात हो तो वह बेरासी दशमलव एक चार परसेंट है, अगर महिला की बात हो तो six five point four six percent है। अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जिसके अंतर्गत मानव व्यवहार का विकल्प के रूप में प्रयोग किए जाने वाले परिणाम और अपर्याप्त आय के अंतर संबंध के रूप में अध्ययन किया जाता है। यह कथन किसका है? तो आपके जो भी ऑप्शन है, Alfred Marshall, Adam Smith, Robinson, Karl Marx. तो आपको चूज करना है वह अर्थशास्त्री कौन है जिन्होंने अर्थशास्त्र को मानव व्यवहार के विकल्प के रूप में प्रयोग किए जाने वाला परिणाम और अपर्याप्त आय के अंतर संबंध के रूप में व्याख्या की है। तो यह कथन किसका है? तो यह कथन रॉबिन्स का है। पनामा नहर जोड़ती है अटलांटिक महासागर के साथ हिंद महासागर को, अटलांटिक महासागर के साथ प्रशांत महासागर को, हिंद महासागर के साथ अटलांटिक महासागर को, प्रशांत महासागर के साथ हिंद महासागर को। सही आंसर है पनामा कैनाल जो है यह एक दूरी को कम करने के लिए बनाया गया पनामा नहर, स्वेज नहर, और यह पनामा नहर जो है यह अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ती है। मैं आपको पिक्चर दिखाता हूं जिससे आपको सारा बात क्लियर हो जाएगा। यहाँ जो आप तस्वीर देख पा रहे हैं पनामा नहर है। अमेरिका महाद्वीप के बीच में जो रेड क्रॉस आपको लगा हुआ है, रेड लाइन है, यही इस साइड जो है वह अटलांटिक महासागर है और उत्तर अमेरिका के इस साइड पनामा प्रशांत महासागर है। इन दोनों को जोड़ने का काम जो करती है पनामा नहर करती है। यह वर्ल्ड मैप में मैंने आपको दिखाया। अब थोड़ा मैं आप उसको जूम करके देखिए कि किस तरह से पनामा महासागर, आप ऊपर देख रहे हैं अटलांटिक ओशन दिखाया जा रहा है और इस कॉर्नर में आपको पैसिफिक ओशन दिखाया जा रहा है। बीच में यह पनामा कैनाल है जो छोटे-छोटे जगहों से होकर गुजरती हुई नज़र आ रही है।
तो यह पनामा कैनाल का फिगर है, आप याद रखिएगा। पनामा कैनाल किसको किसको जोड़ता है? अटलांटिक महासागर को पैसिफिक ओशन से जोड़ता है। अगर बात हो स्वेज नहर की तो वह भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ता है। स्वेज नहर किसको जोड़ता है? भूमध्य सागर को लाल सागर से, जबकि पनामा नहर अटलांटिक महासागर को पैसिफिक ओशन यानी प्रशांत महासागर से जोड़ता है। यूरोप के किस देश में बंदरगाह नहीं है? यूरोपियन कंट्री का नाम बताना है जिसमें एक भी बंदरगाह नहीं है। फ्रांस, स्विट्जरलैंड, इटली और स्पेन। आपका सही आंसर है स्विट्जरलैंड में एक भी बंदरगाह नहीं है। कुछ इसी तरह के प्रश्न इस बार के भी एग्जाम में देखने को मिले हैं जो थोड़े यूनिक थे, लेकिन वो पिछले पैटर्न पर भी बेस्ड थे। मैंने इसमें जो भी प्रश्न संकलित किए हैं वो आरपीएफ, एनटीपीसी और लोको पायलट में पूछे गए प्रश्न हैं। निम्न में से कौन सी झील जम्मू कश्मीर में पाई जाती है? तो आपका सही आंसर है सो मोरीरी झील, यह जम्मू कश्मीर में पाई जाती है। जो भी अन्य झील है भीमताल और नैनीताल, यह उत्तराखंड में पाया जाता है। मैं एक शॉर्ट बताता हूँ, यह कोई फिक्स नहीं है, ऐसा ही होता है, लेकिन फिर भी जिसके लास्ट में ताल लगा रहे वह ज़्यादातर उत्तराखंड के ही झील होते हैं। मैंने सामान्यतः वर्ड का उपयोग किया है, आप इसे याद रखिएगा। ऐसा नहीं है कि हर ताल जिसके भी लास्ट में ताल लगा रहे वह उत्तराखंड का ही है, लेकिन मैक्सिमम जितने भी ताल लगे हुए झील होते हैं वो सभी उत्तराखंड से ही संबंधित होते हैं। अगला है पुलिकट झील और यह तमिलनाडु में स्थित है। तो यहाँ पे है कौन सा झील जम्मू कश्मीर में पाई जाती है? सो मोरीरी झील जम्मू कश्मीर में पाई जाती है। निम्नलिखित राज्यों में से जेमू ग्लेशियर किस राज्य में पाया जाता है? तो यह जेमू ग्लेशियर सिक्किम में पाया जाता है। आपका सही आंसर बी नंबर होगा, सिक्किम। श्रीलंका में जातीय संघर्ष में मध्यस्थता के लिए प्रसिद्ध भारत श्रीलंका समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। 1987 ईस्वी में यह हुआ था। तमरलैंड, जो तमिल भाषी लोग हैं और श्रीलंका गवर्नमेंट के बीच इसमें कुछ इशू था, उसको जो सुलझाया गया था वह 1987 ईस्वी में सुलझाया गया था। पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठा को किसने हराया था? तो पानीपत की तो तीसरी लड़ाई बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आप पहली, दूसरी और तीसरी, ये तीनों लड़ाई ही इम्पोर्टेंट है। पहला लड़ाई जो हुआ था 26 में, 1526 में, दूसरा छप्पन में और तीसरा 1561 ईस्वी में हुआ था। 26, छप्पन और इकसठ, आप इस तरह से याद रखिएगा। तीसरी लड़ाई में मराठा को अहमद शाह अब्दाली ने हराया था।
तो यहाँ पे आप स्क्रीन पे भी देख पा रहे होंगे, पहली लड़ाई 21 अप्रैल 1526 में हुआ था, जिसे हम पानीपत के प्रथम युद्ध के नाम से जानते हैं। बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था। दूसरी लड़ाई 5 नवंबर 1556 ईस्वी में हुआ था, जिसमें बैरम खान, जो कि अकबर का सेनापति था। नॉर्मली आप याद रखिए, अकबर और हेमू के बीच में दूसरी लड़ाई हुई थी। तो बैरम खान था कौन, जो कि अकबर का सेनापति था, और हेमू कौन था, आदिल शाह सूर का सेनापति था। इस दोनों के बीच में दूसरी लड़ाई हुई थी, जिसे पानीपत के द्वितीय युद्ध के नाम से जानते हैं। 14 जनवरी 1761 ईस्वी को पानीपत का तृतीय युद्ध हुआ था, जो मराठा और अहमद शाह अब्दाली के बीच में हुआ था। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान किस संविधान के से लिया गया है? यानी संसद का जो दोनों बैठक बुलाया जाता है वह किस देश के संविधान से लिया गया है? तो यह ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, संसद का संयुक्त अधिवेशन बुलाने का जो प्रावधान है हमारे संविधान में ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। और यह कितने अनुच्छेद में वर्णित है? संविधान के अनुच्छेद 108 में वर्णित है। इसके तहत लोकसभा से पारित किसी सामान्य विधेयक को राज्यसभा की मंजूरी न मिलने की स्थिति में संयुक्त बैठक के जरिए उसे पारित किया जाता है। यहाँ से चार प्रश्न बनते हैं। पहला प्रश्न की संयुक्त बैठक किस अनुच्छेद के तहत बुलाया जाता है? संविधान के अनुच्छेद 108 के तहत। यह प्रावधान किस देश से लिया गया है? ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। संसद का संयुक्त बैठक बुलाता कौन है? तो वह राष्ट्रपति के द्वारा बुलाया जाता है। और उसका संचालन यानी अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा का अध्यक्ष संसद के संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करता है, लोकसभा का अध्यक्ष। इनमें से कौन सा एशियाई मूल का खेल नहीं है? खो खो, रग्बी, कबड्डी, लूडो। तो यहाँ पे सही आंसर होगा रग्बी एशियाई मूल का खेल नहीं है। यह इंग्लैंड में प्रारंभ हुआ खेल है रग्बी फुटबॉल। और अगर बात करें खो खो की तो यह इंडिया के पुणे महाराष्ट्र में इस, इसे चालू किया गया था खो खो को। कबड्डी भी भारत से ही कबड्डी भारत से ही उत्पत्ति हुई है। अगर बात करें लूडो की, मतलब एशियाई मूल का है कबड्डी, और अगर बात करें लूडो की तो लूडो भारत से ही प्रारंभ हुआ था। इसे पहले पचीसी के नाम से जाना जाता था। आपने महाभारत काल में भी देखा होगा पचीसी गेम का चर्चा हुआ था। तो लूडो महाभारत काल से है, कबड्डी भी एशियाई मूल का ही है। खो खो भारत के पुणे शहर से स्टार्ट हुआ था, जबकि रग्बी फुटबॉल या इंग्लैंड का, इंग्लैंड से प्रारंभ हुआ खेल है।
निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा बॉक्सिंग खेल से संबंधित वर्ड नहीं है? ये भी शब्द पूछे जाते हैं, कुछ शब्द आपको दिए जाएंगे, पूछा जाएगा इसमें से कौन सा बॉक्सिंग खेल से संबंधित नहीं है। यहाँ पर आप देख रहे हैं अपर कट, नॉकआउट और पंच, ये तीनों बॉक्सिंग से ही संबंधित हैं, जबकि बर्डी वर्ड जो है यह गोल्फ से संबंधित है। बर्डी वर्ड गोल्फ से संबंधित है, जबकि अन्य तीन अपर कट, नॉकआउट और पंच यह बॉक्सिंग खेल से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन सा उत्पादक उत्पादन का एक प्रमुख कारक नहीं है? परिश्रम, परिवहन, भूमि, पूंजी। तो उत्पादन का जो प्रमुख कारण होता है, कारक होता है, उसमें से भूमि, पूंजी और परिश्रम को रखा गया है, जबकि परिवहन जो है यह उत्पादन का एक प्रमुख कारक नहीं होता है। निम्नलिखित वेदों में से किसे ब्रह्मवेद के नाम से जाना जाता है? अथर्ववेद को ब्रह्मवेद के रूप में जाना जाता है और सबसे पुराना जो वेद है वह ऋग्वेद है। एफ आई जी किस खेल का शासी निकाय है? एफ आई जी किस खेल का शासी निकाय है? सही आंसर होगा जिम्नास्टिक का। तो एफ आई जी का फुल फॉर्म होता है federation des international gymnastic. F I G federation des international gymnastic, और यह जिम्नास्टिक का शासी निकाय है। निम्नलिखित में से कौन सा लौह और इस्पात कारखाना कर्नाटक में स्थित है? लौह और इस्पात कारखाना ये जो चार आपको दिख रहे हैं ये बहुत ही प्रसिद्ध हैं। भिलाई यह जो है छत्तीसगढ़ में स्थित है। भद्रावती यह कर्नाटक में स्थित है। बोकारो झारखंड में स्थित है। राउरकेला उड़ीसा में स्थित है। मैं एक बार आपको फिर से बताता हूँ, आप नाम याद कर लीजिए कौन सा लौह इस्पात कारखाना कहाँ पर स्थित है। भिलाई लौह इस्पात कारखाना यह छत्तीसगढ़ में स्थित है। भद्रावती लौह इस्पात कारखाना यह कर्नाटक में स्थित है। बोकारो लौह इस्पात कारखाना यह झारखंड में स्थित है और राउरकेला कहाँ पर स्थित है? उड़ीसा में स्थित है। दिल्ली के प्रसिद्ध शासक फरीद को किस नाम से जाना जाता था? तो फरीद खान को ही शेर शाह के नाम से जाना जाता था। शेर शाह सूरी जब ये हुमायूं के बाद शासक बने थे कुछ दिनों के लिए, फिर से मुगल सम्राट हुमायूं ने इसे हराकर गद्दी हासिल कर लिया था, लेकिन कुछ दिन के लिए फरीद खान यानी शेर शाह दिल्ली के गद्दी पर बैठा था और इसने ही ग्रैंड ट्रंक रोड का शुरुआत किया था। संविधान के किस संशोधन अधिनियम के द्वारा मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया है? तो बयालीसवां संविधान संशोधन 1976, जिसे मिनी संविधान के नाम से भी जाना जाता है, इसके ही तहत मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया था।
गैर निष्पादित संपत्ति, जिसे एनपीए नॉन परफॉर्मिंग एसेट के नाम से जाना जाता है, यह एक लोन या एडवांस है जो डैश अवधि की के लिए मूल या ब्याज भुगतान पर ओवरड्यू रहता है। मतलब सीधे आप समझिए, एनपीए कितने दिन तक अगर आप आप कोई भी लोन बैंक से लिए हैं और अगर आप 90 दिन तक उसे उसका ब्याज या फिर मूल दोनों में से कोई भी चीज़, जितना रुपया आपने लिया है उसका कुछ अमाउंट या फिर उस पर जितना ब्याज हो रहा है, अगर आप उसको 90 दिन तक पे नहीं करते हैं तो वह एनपीए के रूप में हो जाता है, एनपीए नॉन परफॉर्मिंग एसेट। निम्नलिखित में से दुनिया की सबसे बड़ी क्षेत्रफल के अनुसार बात हो रही है, ताजे पानी की झील कौन सी है? तो यह सुपीरियर झील है, दुनिया की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील। अंटार्कटिका में निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय शोध केंद्र है? तो यह दक्षिणी गंगोत्री शोध केंद्र अंटार्कटिका में स्थित है। फुटबॉल टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? खिला खेल से संबंधित शब्द और खिलाड़ी इस बार के भी एग्जाम में देखने को मिले हैं, तो आप एक बार पूरा ओवरव्यू कर लीजिएगा। फुटबॉल खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं? फुटबॉल खेल में 11 खिलाड़ी होते हैं। वसुंधरा जल विवाद अधिकरण में कौन से राज्य सम्मिलित हैं? तो उड़ीसा और आंध्र प्रदेश, यह दोनों राज्य वसुंधरा जल विवाद में से संबंधित है। एक प्रश्न पूछा जाता है, कावेरी जल विवाद में कौन-कौन सा राज्य संबंधित है? तो कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में यह कावेरी जल विवाद है। उसी तरह वसुंधरा जल विवाद उड़ीसा और आंध्र प्रदेश के बीच में है। भारत में संविधान सभा का गठन कब किया गया? तो भारत में संविधान सभा का गठन 1946 ईस्वी में संविधान सभा का गठन किया गया, जिसके अस्थायी अध्यक्ष के रूप में सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया गया, फिर अस्थायी अध्यक्ष के रूप में राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया। निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी रेगुर मिट्टी के रूप में जानी जाती है? तो रेगुर मिट्टी के नाम से जानी जाने वाली मिट्टी काली मिट्टी है। और काली मिट्टी में आपसे पूछा जाता है कौन सी फसल का उत्पादन सबसे अधिक होता है, तो कपास जैसे फसलों का उत्पादन काली मिट्टी में अधिक होता है, इसे रेगुर मिट्टी के नाम से जानते हैं। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट तैयार की जाती है। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क के द्वारा प्रत्येक वर्ष प्रकाशित किया जाता है। संयुक्त राष्ट्र समाधान नेटवर्क, इसका इंग्लिश जो होता है वह United Nation Sustainable Development Solution Network, या आप सीधा याद रखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशन नेटवर्क के द्वारा वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट तैयार किया जाता है। इस बार 2020 में भारत का जो रैंक था वह 144वां रैंक था वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में।
जीव विज्ञान की वह कौन सी शाखा है जिसके तहत ऊतकों का अध्ययन किया जाता है? तो ऊतक के अध्ययन के विज्ञान को ही हम ऊतक विज्ञान कहते हैं। टिश्यूलॉजी, देखिए सेकंड ऑप्शन जो दिया है वो टिश्यूलॉजी दिया है, यह सही नहीं होगा। निम्नलिखित में से क्या टेट्राफ्लोरोइथेन को मुक्त मौलिक या परसल्फेट उत्प्रेरक के साथ उच्च दबाव पर गर्म करने से निर्मित होता है? यानी टेट्राफ्लोरोइथेन को जब आप परसल्फेट उत्प्रेरक के साथ गर्म करेंगे तो क्या निर्मित होगा, क्या बनेगा? सही आंसर है टेफ्लॉन का निर्माण होगा। जिस तरह से नायलॉन इत्यादि का पॉलिएस्टर ये सभी कपड़े के टाइप होते हैं, उसी तरह टेफ्लॉन का भी निर्माण जो होता है टेट्राफ्लोरोइथेन को किसकी उपस्थिति में एक उत्प्रेरक रहता है, परसल्फेट उत्प्रेरक की उपस्थिति में जब उच्च दबाव पर गर्म किया जाता है तो टेफ्लॉन का निर्माण होता है। सुल्तान अजलन शाह कप किस खेल से संबंधित है? तो यह सुल्तान अजलन शाह कप जो है यह फील्ड हॉकी से संबंधित है, यानी अजलन शाह कप हॉकी से संबंधित एक खेल है। हरिहर और बुक्का ने किस प्रसिद्ध साम्राज्य की स्थापना की थी? हरिहर और बुक्का आपने नाम सुना ही होगा, इन्होंने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी। हम्पी और बेलारी के पास यह कर्नाटक का जगह है हम्पी, जिसमें आज भी विजयनगर साम्राज्य के अवशेष पाए जाते हैं। तो आपसे यह भी प्रश्न पूछा जाता है विजयनगर साम्राज्य के अवशेष कहाँ पाए जाते हैं? तो हम्पी में पाए जाते हैं। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किन्होंने किया था? हरिहर तथा बुक्का नामक भाइयों ने किया था। कौन सा पदार्थ रासायनिक अभिक्रिया की दर को बदलता है और अभिक्रिया के दौरान रासायनिक रूप से अलग रहता है? मीन्स अभिक्रिया हो रही है, उसमें दो अभिकारक जो हैं वह अभिक्रिया करके उत्पाद का निर्माण कर रहे हैं, सिर्फ वो उत्प्रेरक, कोई पदार्थ ऐसा पदार्थ जो उसकी अभिक्रिया की दर को तेज करता है उसे हम उत्प्रेरक कहते हैं। तो यहाँ पे सही आंसर भी यही होगा, सी नंबर उत्प्रेरक। निम्नलिखित में से कौन सा पाल साम्राज्य का संस्थापक था? तो गोपाल यह पाल साम्राज्य का संस्थापक था। निम्न प्रसिद्ध शासकों में से कौन तुलुवा राजवंश से संबंधित है? तो तुलुवा राजवंश से कृष्णदेव राय संबंधित हैं और ये महान शासक थे कृष्णदेव राय। अपने तेनाली रामन की कहानियां बच्चों में पढ़ी होगी, ये उसके ही दरबार में मंत्री थे तेनाली रामन, ये कृष्णदेव राय। निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी बर्ड फुट डेल्टा बनाती है? बर्ड फुट डेल्टा कहने का मतलब है जिस तरह से पक्षी का जो पैर होता है यानी उसका जो क्लॉज बोला जाता है वह होता है, वैसा डेल्टा किस नदी के द्वारा बनाया जाता है? तो यह मिसिसिपी मिसौरी नदी जो है इसके द्वारा, मिसिसिपी नदी के द्वारा बनाया जाता है। मैं आपको फिगर दिखाता हूँ।
यह जो पिक्चर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं इसमें सीधे तौर पर आपको दिखाई दे रहा होगा जिस तरह पक्षी का पैर होता है उसी तरह से इस डेल्टा का विस्तार फैला हुआ है और इसीलिए इसे बर्ड फुट डेल्टा कहते हैं। और मेनली मिसिसिपी नदी जो है इस तरह के डेल्टा का निर्माण करती है। यदि राष्ट्रपति संविधान के पुनर् संसद के पुनर्विचार के लिए विधेयक वापस लौटाते हैं तो इसे कौन सा अधिकार कहते हैं? राष्ट्रपति के पास कई अधिकार दिए गए हैं वीटो पावर के तहत। तो यह पॉकेट वीटो होता है, सीमित निषेधाधिकार होता है, निलंबन निषेधाधिकार होता है, इससे क्षमा क्षमा करने का विशेषाधिकार होता है। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है, अगर संसद, आप जानते हैं कोई भी कानून बनने में पहले दोनों सदन से पारित होता है, फिर राष्ट्रपति का साइन होता है। अगर राष्ट्रपति उस विधेयक को पुनः लौटा देता है तो यह किस अधिकार का उपयोग करके ऐसा करता है? तो यह निलंबन निषेधाधिकार का उपयोग करके ऐसा करता है। यूराल पर्वत और यूराल नदी यूरोप को डैश से अलग करती है। यूराल पर्वत या यूराल नदी जो है यह यूरोप और एशिया को अलग करती है। आपने वो एक वर्ड सुना होगा यूरेशिया, पहले कहा जाता था जब यूरोप और एशिया दोनों कंबाइंड थे, इसी पर्वत या इसी नदी के द्वारा यूरोप और एशिया अलग हुए हैं। Ease of doing business report उन नियामकों का निर्धारण नहीं करती जो डैश को प्रभावित करते हैं। तो बिजली प्राप्त करना, प्रवर्तनीय ठेके और कर अदायगी, इन सारी चीज़ों को देखते हुए ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का मतलब होता है व्यापार में सुगमता। तो इसके आधार पर वर्ल्ड बैंक के द्वारा यह रिपोर्ट प्रस्तुत किया जाता है, जिसमें 190 कंट्री का रिपोर्ट होता है, उसमें ease of doing business report दिया जाता है। तो आपसे पूछा गया कौन सा कारक है जिस पर विचार नहीं किया जाता है, तो व्यापार की समाप्ति पर विचार नहीं किया जाता, क्योंकि आप बात कर रहे हैं ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, व्यापार को अच्छा बनाने की बात कर रहे हैं, फिर यह ऑप्शन इररिलेवेंट है और तार्किक है। तो यहाँ पे और इस बार 2020 में जो ease of doing business report प्रस्तुत किया गया था 190 कंट्री में इंडिया का जो स्थान था वह सिक्सटी थर्ड था। वाणिज्य, व्यापार और भारत के क्षेत्र के भीतर गमनागमन का वर्णन संविधान के किस भाग के अंतर्गत किया गया है? यानी व्यापार के उद्देश्य से भारत के भीतर कहीं भी जाने आने का जो अधिकार वगैरह है, इसका वर्णन किस भाग के तहत किया गया है? भाग तेरह के तहत इसका वर्णन किया गया है।
डैश की सिफारिश पर न्यूनतम समर्थन मूल्य लागू किया जाता है, एमएसपी, मिनिमम सपोर्ट प्राइस। यह अभी आप जब जो किसान आंदोलन चल रहा है वह यह एमएसपी को ही लेकर ज़्यादा है। तो आपसे पूछा गया है, इस तरह के प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं, किस की सिफारिश पर न्यूनतम समर्थन मूल्य लागू किया जाता है, किसी भी, चाहे वो गन्ना का हो, गेहूं का हो, मक्का का हो, हर चीज़ का न्यूनतम समर्थन मूल्य निर्धारित किया जाता है, जिस पर सरकार खरीदती है किसानों से, चाहे उत्पादन कम हो, खराब हो, जो भी हो, उतने मूल्य पर सरकार को सामान खरीदना पड़ता है। तो यह न्यूनतम समर्थन मूल्य होता है। कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, अगर इसका फुल फॉर्म देखेंगे, commission for agriculture cost price, commission for agriculture cost price, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, C A P C, C A C P, sorry C A C P. निम्नलिखित में से किसने भारत में गोवा कार्निवल की शुरुआत की थी? तो गोवा में पुर्तगालियों का शासन बहुत लास्ट तक रहा है, हमारे आज़ादी के बाद भी पुर्तगाली का शासन गोवा में रहा है। तो पूछा गया है कि गोवा कार्निवल की शुरुआत किन्होंने किया था? ऑब्वियसली आंसर होगा सी नंबर, पुर्तगालियों ने। हमारे संविधान की प्रस्तावना में दिए गए स्वतंत्रता, समता और बंधुता के आदर्श को किस संविधान से लिया गया है? यानी हमारे संविधान में जो प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता और बंधुता वर्ड है, यह किस संविधान से लिया गया है? तो फ्रेंच के संविधान से, फ्रेंच संविधान से यह वर्ड लिया गया है। पेंटाथलॉन खेल में कितनी स्पर्धाएं होती है? जैसा कि नाम से ही क्लियर है, पेंटाथलॉन, पेंट मतलब ही होता है फाइव, तो यहाँ पांच खेलों की स्पर्धाएं होती है। जैसे आठ की बात करता तो ऑक्टाथेलॉन कहलाया कहलाता, टेन की बात करता डेकाथेलॉन कहलाता। पॉलीपेप्टाइड से अमीनो अम्ल बनने की बहुलीकरण प्रक्रिया को कौन प्रदर्शित करता है? यानी पॉलीपेप्टाइड से जो अमीनो अम्ल बनता है उस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? यह प्रोटीन के संश्लेषण की प्रक्रिया है। लास्टली प्रोटीन से अमीनो अम्ल, प्रोटीन का ट्रांसफ़र अमीनो अम्ल में होता है, तो उसके बीच में पॉलीपेप्टाइड्स बनते हैं। आपसे पूछा गया है पॉलीपेप्टाइड से अमीनो अम्ल बनने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो यह ट्रांसलेशन कहलाता है। ग्रेट डिविजिंग डिविजनिंग रेंज निम्नलिखित में से किस देशों में स्थित है? तो यह ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। ग्रेट डिवाइडिंग रेंज भी इसे कहा जाता है। आवेशित कणों और आयनों को उच्च ऊर्जा में त्वरित करने के लिए कौन से मशीन का उपयोग किया जाता है? साइक्लोट्रॉन नाम का मशीन होता है जो आवेशित कण जैसे न्यूट्रॉन, ये सभी अभिक्रिया में कार्य आते हैं, तो इन सभी को और त्वरित करने के लिए जिस मशीन का उपयोग किया जाता है उसे हम साइक्लोट्रॉन कहते हैं।
भारत में कानून बनाने वाला सर्वोच्च संस्थान कौन सा है? तो आपको मालूम ही होगा, संसद जो है यह कानून बनाने वाला सर्वोच्च संस्थान है। साधारण विधेयक प्रस्तुत किया जाता है, वित्त विधेयक प्रस्तुत किया जाता है और संशोधन विधेयक प्रस्तुत किया जाता है। ये तीन तरह के विधेयक होते हैं जो बाद में कानून बनकर बनते हैं। क्षेत्रीय परिषद के अध्यक्ष कौन हैं? तो क्षेत्रीय परिषद के अध्यक्ष के रूप में केंद्रीय गृह मंत्री को जाना जाता है। केरल और कर्नाटक में मानसून से पूर्व होने वाली वर्षा को डैश के रूप में जाना जाता है। लौटती हुई मानसून के कारण केरल और कर्नाटक में जाड़े में वर्षा होती है, इसे हम मैंगो वर्षा या मैंगो शोवर्स के नाम से जानते हैं। निम्नलिखित में से भारत की पहली बोले जाने वाली फिल्म कौन सी है? भारत की जो पहली बोली जाने वाली फिल्म है वह आलम आरा सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से किसने सिखों को एक सैन्य संप्रदाय में बदल दिया था? तो सिख के जो दसवें गुरु थे गुरु गोविंद सिंह, इन्होंने सिखों को दसवें मतलब एक सैन्य संप्रदाय में बदल दिया था, क्योंकि उससे पहले दो दो गुरु, गुरु तेग बहादुर, इन सभी की हत्या हो गई थी और इससे जो था वो बहुत ही खफा थे गुरु, जो दसवें गुरु थे गुरु गोविंद सिंह, जिनका जन्म पटना साहिब में हुआ था। उन्होंने ही खालसा पंथ की भी स्थापना की और उन्होंने सिख को एक सैन्य संप्रदाय में बदल दिया था, गुरु गोविंद सिंह। वे जानवर जिनकी कोशिकाएं बाह्य और आंतरिक झिल्ली में, झिल्ली के बीच भ्रूण परत में व्यवस्थित रहती है, कहलाते हैं। इसे डायप्लोब्लास्टिक एनिमल कहते हैं। मैं आपको फिगर दिखाता हूँ। जो स्किन का जो परत होता है उसके आधार पे इन्हें डायप्लोब्लास्टिक कहा गया है। इनकी जो बाह्य कोशिकाएं, बाह्य कोशिकाएं और आंतरिक कोशिका के बीच में भ्रूण परत में यह व्यवस्थित होता है। निम्नलिखित में से किसने मणिपुरी नृत्य को शांति निकेतन में प्रदर्शन कर उसे उसकी ख्याति वापस दिलाई थी? बात हो रही है शांति निकेतन की, तो यह कलकत्ता में स्थित है और रविन्द्रनाथ टैगोर फेमस जो है, जिन्होंने अपना राष्ट्रगान भी लिखा था, उन्होंने ही मणिपुरी नृत्य को शांति निकेतन में प्रदर्शित किया था और उसकी ख्याति को विख्यात किया था। निम्नलिखित स्थानों में से किसको भारत की आध्यात्मिक राजधानी कहा जाता है? तो भारत की जो आध्यात्मिक राजधानी है वह वाराणसी को आध्यात्मिक राजधानी कहा जाता है। अगर बात करें वाणिज्यिक राजधानी की तो वह मुंबई है, और अगर एडमिनिस्ट्रेटिव राजधानी की बात करें, प्रशासनिक राजधानी की बात करें तो वह दिल्ली है। प्रशासनिक राजधानी दिल्ली, आध्यात्मिक राजधानी के रूप में वाराणसी और वाणिज्यिक राजधानी के रूप में मुंबई को जाना जाता है।
निम्नलिखित दिल्ली के निम्न सुल्तानों में से कौन अपनी बाजार नियंत्रण नीति के लिए जाना जाता है? अलाउद्दीन खिलजी ने पहली बार बाजार नियंत्रण नीति लगाई थी, जिसमें बाजारों को उसने सुसंगठित किया था। चूँकि उसका भी जो लक्ष्य था वह सिकंदर की तरह एक महान शासक बनना था, उसके लिए उसे सेना पर सेना मजबूत सेना बनानी थी और सेना तभी बन पाएगा जब सेना के लिए भोजन इत्यादि की व्यवस्था की जाएगी। तो सेना को संगठित करने के लिए ही उसका मेन एम ये नहीं था कि वो बाजार को नियंत्रित करे, लेकिन सेना को संगठित करने के लिए उससे जो खर्च, उसे जो अनाज या उसका खर्च दिए दे, उसके लिए उसने बाजार को सुसंगठित किया था और बाजार नियंत्रण नीति के नाम से अलाउद्दीन खिलजी को ही जाना जाता है। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है? जब संसद सत्र में नहीं होता है तब राष्ट्रपति किसी कानून, अगर वह लगे उसे कि देश के लिए कानून बनना चाहिए, तो अगर संसद सत्र में नहीं है तो राष्ट्रपति डायरेक्ट अध्यादेश जारी करके उसे कानून बना सकता है। यह अधिकार जो है राष्ट्रपति को संविधान के अनुच्छेद 123 के तहत दिया गया है और यह सेम अधिकार राज्य में राज्यपाल को होता है। वह संविधान के अनुच्छेद 213 के तहत राज्य में अध्यादेश जारी कर सकता है। जब विधानमंडल यानी विधानसभा या विधान परिषद जब वर्किंग में नहीं होता है तो वैसे केस में राज्यपाल राज्य के लिए अनुच्छेद 213 के तहत अध्यादेश जारी कर सकता है। आज भर के लिए इतना ही, मिलते हैं कल प्रैक्टिस सेट 32 के साथ। तब तक के लिए मैं आपको बताना चाहूँ, अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को दबा लें, दोस्तों को वीडियो को दोस्तों के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो मिलते हैं कल प्रैक्टिस सेट 32 के साथ।